नमस्कार फ्रेंड्स। आइज़, आँखें, एक ये वरदान है भगवान का, ईश्वर का, जो हमें दिया गया है, जिससे हम इस बहुत सुंदर से संसार को देखते हैं और हर चीज़ों का मज़ा ले पा रहे हैं। अगर हमें सोचो आँखें ना होती तो हमारी लाइफ कैसी होती। आँखें हमारी बॉडी का एक बैलेंसिंग सिस्टम है, जो कि हमारी बॉडी को और हमारी लाइफ को दोनों को ही बैलेंस करता है। आईज एक ऐसा कॉम्प्लेक्स ऑर्गन है जिसे minerals, vitamins, nutrients adequate amount में चाहिए प्रॉपरली फंक्शन करने के लिए। तो चलिए अपनी जर्नी बढ़ाते हुए कुछ ऐसी चीज़ें आज मैं आपको बताती हूँ जिनकी डेफिशिएंसी से आपकी आई साइट पर फ़र्क पड़ेगा या आप आँखों से रिलेटेड किसी बीमारी का शिकार हो सकते हैं और आपको अपनी हेल्दी आईज रखने के लिए क्या-क्या अपनी डाइट में इंक्लूड करना है। अगर किसी भी एलिमेंट की विटामिन है, न्यूट्रिएंट है या फिर कोई भी मिनरल है, अगर उसकी डेफिशिएंसी हो जाती है यानी कमी हो जाती है तो there will be risk of developing an eye disease. ये खतरा हो जाता है कि हम आई डिजीज़ डेवलप कर सकते हैं। वो ग्लूकोमा भी हो सकती है, मैक्यूलर डीजनरेशन भी हो सकता है एंड इवन अगर बहुत ज़्यादा कमी हो जाए तो पेशेंट को नाइट ब्लाइंडनेस भी हो सकती है। मीन्स कि उसको दिन में तो प्रॉपरली दिखेगा लेकिन नाइट में वो नहीं देख पाएगा, टोटल, टोटली ब्लाइंड हो जाएगा वो। कुछ ऐसी विटामिन्स हैं और फूड हैं जो हमारी आँखों के हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। सबसे पहले आती है विटामिन ए। विटामिन ए हमारे जो कॉर्निया होता है आँख का, उसको मेंटेन करती है और विटामिन ए की अगर डेफिशिएंसी हो जाए तो इसकी डेफिशिएंसी से हमें नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है। विटामिन ए एक कॉम में कंपोनेंट पाया जाता है जिसको हम रोडोप्सिन कहते हैं, जो कि हमें अलाउ करता है कि हम डिम लाइट में भी देख सकें। अगर रोडोप्सिन हमारी बॉडी में डेफिशिएंट हो जाएगा विटामिन ए की डेफिशिएंसी की वजह से, तो जो डिम लाइट होंगी हम वहाँ पर नहीं देख पाएँगे, हम वहाँ पर ब्लाइंड हो जाएँगे। विटामिन ए की रिच सोर्स होती है पेपर एंड कैरेट। कैरेट और पेपर को आप अपनी डाइट में इंक्लूड जरूर करें। नेक्स्ट आती है विटामिन सी। विटामिन सी जो होती है आपको अल्ट्रा वायलेंट रेडिएशंस जो सन की हैं उससे प्रोटेक्ट करती है आपकी आँखों को और ऑक्सीडेटिव डैमेज से भी बचाती है। ये जितने भी साइट्रस फ्रूट होंगे, ऑरेंज है, ग्रेप्स है, ब्रोकली है, ये सब में पाई जाती है। तो विटामिन सी का ज़रूर कंजम्पशन करें, डेली बेस पे करें, क्योंकि ये वाटर सॉल्यूबल है और ये बॉडी में यूरिन के साथ एक्सक्रीट हो जाती है। तो डेली इनटेक इसका बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। नेक्स्ट आती है vitamin B. Vitamin B six हो, बी नाइन हो या बी ट्वेल्व हो, अगर वो सफिशिएंट अमाउंट में हमारी बॉडी में प्रेजेंट है तो एक कंपोनेंट होता है हीमोसिस्टीन, हीमोसिस्टीन को वो लो कर देती हैं। ये हीमोसिस्टीन है क्या? ये एक एमिनो एसिड होती है जो कि इन्फ्लामेशन से लिंक्ड होती है और अगर ये बॉडी में बढ़ जाता है तो इन्फ्लामेशन भी बढ़ जाता है। तो इससे विटामिन बी अगर सफिशिएंट मात्रा में है तो कहीं ना कहीं इन्फ्लामेशन से हम प्रोटेक्ट रहते हैं, जिसे आम भाषा में कहते हैं आंख आ गई, that is conjunctivitis. Vitamin B की रिच सोर्सेज है, फिश है, डार्क ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं, पीनट्स हैं। पीनट्स तो सीज़न भी चल रहा है, खूब खाइए आप, लेकिन बहुत अधिक नहीं क्योंकि ड्राइनेस बहुत क्रिएट करती हैं ये म्यूकस मेम्ब्रेन का। नेक्स्ट आती है vitamin C, vitamin E sorry. Vitamin E not only for hairs but it is also essential for our eye health. Research ने ये शो किया है कि डायरेक्ट लिंक है between eye health and vitamin D E. Vitamin E की वजह से जो ऑक्सीडेटिव प्रोसेसेस हो रही हैं बॉडी में, अगर वो स्लो डाउन हो जाए तो हमारी आई की जो सेलुलर ग्रोथ है उस पर फ़र्क पड़ता है। ये जैसे सीड्स में है, आलमंड में है, नट्स में है, विटामिन ई उसमें पाई जाती है। ये तो थी कुछ डाइटरी चीज़ें जो आपको अपनी आँखों के लिए कंजम्पशन जिनका करना है। इसके अलावा जो ब्लू स्क्रीन है, जैसे आजकल एडल्ट्स, बच्चे या फिर हमारे सीनियर सिटीजन सब लोग ब्लू स्क्रीन के एक्सपोजर में रहते हैं, मोबाइल करते हैं, लैपटॉप करते हैं, उस वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, उसका एक लिमिट टाइम करें। और जो सीजनल वेजिटेबल्स आ रहे हैं, specially dark green leafy vegetables, उनको अपनी डाइट में शामिल करें। नींद प्रॉपर लें, छः से आठ घंटे की नींद अवश्य लें और सुबह उठने पर ठंडे पानी से आंखों को ज़रूर धोएं। अधिक जानकारी के लिए हमारी website homeoblessings.com पर विजिट करें। कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और प्लीज़ माय रिक्वेस्ट, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.